नमस्कार दोस्तों, मैं विजयपाल एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने channel simple maths for you में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि ये चैनल हमने बनाया है mathematics की नॉलेज को आप सभी तक पहुंचाने के लिए, और आप सभी के सहयोग से हम अपने उद्देश्य में काफ़ी हद तक कामयाब भी हुए हैं। इसी प्रकार आप सभी का सहयोग रहा तो हम अपने उद्देश्य में पूरे कामयाब होंगे और mathematics की हर प्रकार की नॉलेज को हम आप तक पहुँचाएँगे। आज का जो वीडियो है वो आधारित है matrix टॉपिक पर। चौथा लेसन है, पहले तीन लेसन हम कर चुके हैं जिसमें हम matrix क्या होती है, उसकी क्या गुण होते हैं, कितने प्रकार की matrix होती है, जोड़ और घटाव की क्रियाएं हम देख चुके हैं। आज के वीडियो में हम देखेंगे matrix की गुणा। ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि matrix की गुणा ही सबसे कठिन मानी जाती है, इसी में बच्चे कंफ्यूज होते हैं और गलती भी इसी में होती है। तो matrix की गुणा वाले वीडियो को यानी आज के वीडियो को आप ध्यान से देखिए ताकि आपके गलती होने के चांस बिल्कुल कम हो जाए। वीडियो शुरू करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो को ध्यान से देखिए, लास्ट तक देखिए, फुल आवाज़ में देखिए, ताकि वीडियो में जो भी मैंने समझाने का प्रयास किया है वो आपको अच्छी तरह से समझ में आए। वीडियो पर नए हैं, चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ताकि आपको हर वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, matrix की गुणा, matrix की गुणा का मतलब है कि एक matrix की दूसरे matrix से गुणा, यानी एक matrix सपोज मैंने ए मान ली, दूसरी matrix है कोई बी, ठीक है। अब मेरे को यहाँ पे क्या करना है, matrix ए की matrix बी से multiply करनी है। क्या करनी है? Multiply. तो जिस प्रकार जोड़ना और घटाना था, जोड़ना और घटाना में एक नियम होता है कि प्लस में और माइनस में, यानी matrix के जोड़ और घटाव में दोनों matrix का जो क्रम है, जो दोनों matrix का क्रम है वो क्या होना चाहिए, समान होना चाहिए। या अगर इंग्लिश में मैं कहूँ तो उनका जो ऑर्डर है वो क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर गुणा में क्या नियम है, गुणा में ऑर्डर सेम होता है या नहीं होता, तो यहाँ पर नियम अलग होता है। तो गुणा में क्या नियम होना चाहिए, जिन दो matrix की हम गुणा करें, जिन दो matrix की हम गुणा करें, उस गुणा में पहली जो पंक्ति है, उस गुणा में जो पहली जो पंक्ति है उसमें, या पहली जो matrix है उसमें पंक्ति की संख्या, सॉरी पहली matrix में पंक्ति की संख्या, पहली जो पंक्ति है, सॉरी पहली जो matrix है, गुणा के अंदर क्या नियम आपको ध्यान रखना है कि पहली जो matrix है उसमें पंक्ति की संख्या, उसमें पंक्ति की संख्या और दूसरी matrix में, दूसरी matrix में स्तंभ की संख्या, ये क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए।
यानी आपको मैट्रिक्स की गुणा में क्या नियम ध्यान में रखना है कि मैट्रिक्स की गुणा में पहली मैट्रिक्स में जो पंक्तियों की संख्या है वो और दूसरी मैट्रिक्स में जो स्तंभ की संख्या है वो क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए। इसको हम इस तरह से समझते हैं कि ए कोई मैट्रिक्स है, सपोज दो एक तीन चार, मैंने कोई मैट्रिक्स ए ली और यहाँ पर मैंने कोई मैट्रिक्स ली बी, इसमें मैंने संख्या दे दी एक दो एक चार। संख्या कोई भी हो सकती है, प्लस की माइनस की, मैंने एक बार संख्या प्लस की ली है ताकि ईजिली आपको समझ में आए। ये हमारे पास है दो मैट्रिक्स, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या देखना है, देखिए इसका क्रम क्या है, इसका क्रम है टू बाई टू और इसका क्रम भी क्या है टू बाई टू। मैंने एक बार दोनों समान क्रम की मैट्रिक्स ली है, तो यहाँ पर यदि दोनों समान क्रम की मैट्रिक्स है तो जोड़ और घटाव के लिए तो इन दोनों का जोड़ और घटाव हो सकता है, लेकिन क्या गुणा में हो सकता है? अब गुणा में क्या रूल है, गुणा में ये रूल है कि पहली मैट्रिक्स में पंक्ति की संख्या है, यहाँ पर आप पंक्ति की संख्या देखो कितनी है दो, और दूसरी मैट्रिक्स में कॉलम की संख्या वो कितनी है दो। ये दोनों आपके सामने क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए। तो ये है दो मैट्रिक्स ए और बी। अब इसमें पहली मैट्रिक्स में पंक्ति की संख्या और दूसरी मैट्रिक्स में कॉलम की संख्या बराबर होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए पहली मैट्रिक्स में पंक्ति की संख्या कितनी है दो और दूसरी मैट्रिक्स में कॉलम की संख्या कितनी है दो, यानी ये दोनों बराबर हैं, इसका मतलब इसकी गुणा संभव है, इसकी गुणा संभव है। अब चूंकि दोनों मैट्रिक्स का क्रम बराबर है, इसका भी क्रम वही है, इसका भी क्रम वही है, तो इसका मतलब दोनों मैट्रिक्स की जो Multiply है वो दोनों में क्या है, संभव है। क्यों? क्योंकि इसमें रो की संख्या, पंक्ति की संख्या और इसमें कॉलम की संख्या दोनों क्या है, बराबर। तो आपको यही ध्यान रखना है, मैट्रिक्स में पहली मैट्रिक्स में पंक्ति की संख्या और दूसरी मैट्रिक्स में कॉलम की संख्या वो दोनों बराबर हों तो दोनों मैट्रिक्स की गुणा क्या है, संभव है। ठीक है, अब किस तरह से गुणा करते हैं, सबसे पहले तो आपको ये चेक करना है कि गुणा संभव है या नहीं। तो गुणा संभव है तो यहाँ पे ए क्रॉस बी पॉसिबल है, तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा ए क्रॉस बी। ठीक है, अब ए क्रॉस बी यानी ए गुणा बी, इसको करेंगे कैसे, तो ए गुणा बी करने के लिए देखिए ये थोड़ी सी हार्ड है, आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, इस तरह से बनाना है। अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर आपको लेनी है पहली पंक्ति और यहाँ पर लेना है पहला कॉलम, ये आप थोड़ा सा ध्यान रखना। यहाँ पर लेनी है पहली पंक्ति और यहाँ पर लेना है पहला कॉलम, इन दोनों के आपस में गुणा करनी है। पहली पंक्ति पहला कॉलम यानी इन दोनों के आपस में गुणा करनी है। इन दोनों की गुणा कैसे करोगे, दो की गुणा तो होगी एक से, यानी कि दो एकम दो प्लस तीन की गुणा होगी दो से, यानी कि तीन दूनी छः। यहाँ पर ध्यान से देखिए इसमें दो कॉलम है तो इसमें भी दो कॉलम होने चाहिए, ठीक है ना। तो दो की गुणा तीन, दो की गुणा एक से और तीन की गुणा दो से, तो दो एकम दो और तीन दूनी छः, ये आपके पास आ गया। ठीक है, अब यहाँ पर अपन ने लिया था पहली पंक्ति और पहला कॉलम, तो आंसर में पहली पंक्ति और पहले कॉलम का ये अपने पास सॉल्यूशन आ जाएगा, इसको हम बाद में जोड़ लेंगे। अब हम लेते हैं पहली पंक्ति दूसरा कॉलम, तो पहली पंक्ति दूसरे कॉलम में भी यही करना है, पहले की पहले से गुणा, दो एकम दो प्लस दूसरे की दूसरे से गुणा तीन इंटू चार, यानी कि तीन चौक बारह। ठीक है, अब पहली पंक्ति तीसरा कॉलम, तो तीसरा कॉलम है ही नहीं, इसका मतलब कॉलम इतने ही होंगे। अब पंक्ति खत्म, अब हम लेंगे दूसरी पंक्ति। तो जिस प्रकार पहली पंक्ति की दोनों कॉलम से की, उसी प्रकार दूसरी पंक्ति की भी दोनों कॉलम से Multiply करेंगे। तो अब एक और चार की करेंगे, पहले एक और दो से, तो एक एकम एक प्लस चार दूनी आठ। ठीक है, अब यहाँ पर वापस इसकी करेंगे दूसरी से, तो एक एकम एक प्लस चार इंटू चार सोलह, इस तरह से। अब ये देखिए दिखने में ये थोड़ी सी क्या है, कठिन है। कठिन क्यों है? क्योंकि पहले हम पहली पंक्ति की पहले कॉलम से करेंगे तो दोनों पहले पहले एलिमेंट की प्लस दूसरे एलिमेंट की Multiply, फिर पहली पंक्ति दूसरे कॉलम की करेंगे तब भी पहले की पहले से Multiply प्लस दूसरे की दूसरे से Multiply, इस तरह से हमारे पास चारों संख्याएं आ जाएंगी। अब हम इसे जोड़ देंगे तो दो और छः कितने हुए, आठ, दो और बारह, बारह और दो चौदह, आठ और एक नौ, सोलह और एक सत्रह। या ये आपके पास क्या आ गई, दोनों मैट्रिक्स की Multiply ए इंटू बी। ठीक है, तो इस प्रकार से आप मैट्रिक्सों की गुणा कर सकते हो। यहाँ पर आपको ये बात ध्यान में रखनी कि पंक्ति की गुणा कॉलम से होगी। सबसे पहले पंक्ति की गुणा किससे होगी, कॉलम से। तो पंक्ति में जितने नंबर हैं, पंक्ति में जितने नंबर हैं, जैसे ये इसमें दो संख्याएं हैं तो कॉलम में भी कितनी संख्याएं होनी चाहिए, दो संख्याएं होनी चाहिए। तो इस प्रकार से ये क्या होगा, इनकी गुणा हो जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पर मैं बी क्रॉस ए करके देखता हूँ, क्या करके देखता हूँ, B cross A. B cross A का मतलब क्या होगा कि पहले मेरे को मैट्रिक्स बी लेनी है और फिर बाद में मेरे को मैट्रिक्स ए लेनी है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, बी मैट्रिक्स को पहले लिख लेता हूँ इसमें। ठीक है, बी मैट्रिक्स क्या है, ये है मेरे पास, तो इसको मैं पहले लिख लेता हूँ, एक दो और एक चार। और अब मेरे को ए मैट्रिक्स लिखनी है बाद में, तो अब मैं ए मैट्रिक्स को यहाँ पे लिख लेता हूँ, दो एक तीन चार। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए समान क्रम है तो इसकी भी गुणा संभव होगी। या आप यूँ देखिए पहली पंक्ति यहाँ पहला कॉलम, इसमें भी दो एलिमेंट, इसमें भी दो एलिमेंट, इसका मतलब Multiply संभव है। अब आप इसको हल कीजिए, तो जब इसको Multiply करोगे तो ध्यान रखना पहली पंक्ति की पहले कॉलम से, तो एक दूनी दो प्लस एक एकम एक। अब पहली पंक्ति की दूसरे कॉलम से तो एक तिया तीन प्लस एक चौक चार। ये थोड़ा सा शुरू में आपको कन्फ्यूजन लगेगा, बाद में आपको इसकी प्रैक्टिस हो जाएगी। अब तीसरा कॉलम है ही नहीं तो इतना ही आएगा। अब दूसरी पंक्ति, तो दूसरी पंक्ति पहला कॉलम दो दूनी चार प्लस चार एकम चार। अब दूसरी पंक्ति दूसरा कॉलम, तो दो तिया छः प्लस चार चौक सोलह, ये ठीक है, दो तिया छः प्लस चार चौक सोलह, ये आपके पास आ गया। अब आप इसको जोड़ दो, जोड़ोगे तो क्या आएगा, दो और एक तीन, चार और चार आठ, तीन और चार सात, सोलह और छः बाईस। ये आपके पास क्या आ गया इसका आंसर।
ठीक है, ये आपके पास आ गया ए क्रॉस बी। अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, क्या ध्यान से देखिए कि जब आपने ए क्रॉस बी किया तो आपके पास आपके पास क्या आ गया ये, और जब आपने बी क्रॉस ए किया तब आपके पास क्या आया ये। अब आप ध्यान से देखिए ए और बी मैट्रिक्स दोनों में सेम थी, ए और बी मैट्रिक्स दोनों में सेम थी, परंतु दोनों में ए और क्रॉस बी और बी क्रॉस ए का जो आंसर आया वो क्या आया, अलग अलग आया। यहाँ पे देखिए आठ चौदह नौ सत्रह, यहाँ पे भी तीन आठ सात बाईस अलग अलग है। इसका मतलब मैट्रिक्स की गुणा में भी ए क्रॉस बी बराबर बी क्रॉस ए, ये जो है वो बराबर नहीं होता, ये जो है वो बराबर नहीं होता। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। यानी मैट्रिक्स गुणा भी इस नियम को क्या बोलते हैं हम, क्रम विनिमयता। इस तरह से और भी नियम होते हैं जो हम आने वाले वीडियो में पढ़ेंगे। अभी के लिए सिर्फ यही है कि इस नियम को क्रम विनिमय बोलते हैं, यानी मैट्रिक्स की गुणा में भी क्रम विनिमय का पालन नहीं होता। कि इसका मतलब ए गुणा बी आप करोगे या और बी गुणा ए करोगे तो दोनों में जो उत्तर है वो सेम नहीं आएगा, अलग अलग आएगा। ठीक है, इस तरह से। अब एक बात ध्यान रखिए, अगर दोनों समान क्रम के मैट्रिक्स हैं, वर्ग मैट्रिक्स हैं, यानी कि रो और कॉलम सेम है, तो इनकी गुणा आराम से संभव है। यहाँ पर मैं एक मैट्रिक्स आपको इस तरह से बना के बताता हूँ जिनकी गुणा संभव नहीं है। सपोज ए मैंने कोई मैट्रिक्स ली टू फोर फाइव, ये एक मैट्रिक्स है जिसे हम पंक्ति मैट्रिक्स बोलेंगे क्योंकि इसमें केवल एक ही पंक्ति है। ठीक है, और इसी प्रकार मैंने बी ली एक कोई अन्य matrix four two seven, B भी क्या है, एक पंक्ति मैट्रिक्स, बी भी क्या है, पंक्ति मैट्रिक्स। अब यहाँ पे देखिए इसका जो क्रम है वो क्या है, रो कितनी है एक बाई तीन, ये एक बाई तीन की है, ये कितने की है, इसका जो क्रम है वो भी एक बाई तीन है। ठीक है, अब यहाँ पर ध्यान से देखिए पंक्ति की संख्या कॉलम की संख्या के बराबर है नहीं है, इसका मतलब इनकी Multiply संभव नहीं है। या आप इसको इस प्रकार से भी चेक कर सकते हो, कैसे, पहली पंक्ति को पहले कॉलम से Multiply करना है। ठीक है, तो पहली पंक्ति में तीन एलिमेंट है, पहले कॉलम में एक ही एलिमेंट है, इसका मतलब अलग अलग है इनकी संख्या, तो इनकी इस कंडीशन में ए क्रॉस बी संभव नहीं है। तो यदि आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए कि ए क्रॉस बी करो तो सबसे पहले चेक कर लेना कि ए क्रॉस बी संभव है या नहीं। संभव नहीं है तो Multiply नहीं होगी, तो आप डायरेक्ट लिख सकते हो A cross B is not possible, और अगर संभव है तो इसी प्रकार से आपको उनकी Multiply करनी है। यहाँ पर मैंने दो, दो, टू बाई टू क्रम की ली है ताकि थोड़ा सा ईजी हो, आपको जल्दी समझ आए। आप इसकी प्रैक्टिस कर लीजिए, उसके बाद आने वाले वीडियोस में मैं आपको थ्री बाई थ्री या इस तरह की जो मैट्रिक्स होती है उनकी Multiply भी करना बताऊंगा ताकि आपकी वो चीज़ भी क्लियर हो जाए। ठीक है, आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ जो भी मैंने समझाने का प्रयास किया आपको जरूर समझ में आया होगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए, ध्यान से देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। बने लिए रहिए हमारे चैनल के साथ, इसी तरह की mathematics की काम की वीडियो आप तक मिलती रहेंगी। धन्यवाद।